हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। सो, स्वागत है आपका एक और नए ब्लॉग में और ये ब्लॉग है शाम का। शाम को हम बना रहे थे मटर और पनीर की simple tarike se sabji. सो हमने सोचा कि आपके साथ शेयर करते हैं। सो हमने जो प्याज ले लिया है, लहसुन और प्याज, उसको काट लेंगे और लहसुन को छील लेंगे। उसके बाद में हम जिस जो मेरा अलग एक थोड़ा सा तरीका है कि हम इसको जो है कच्चा नहीं पीसते हैं प्याज को, हल्का सा ऑयल में इसको मतलब भून लेते हैं, मतलब तल लेते हैं थोड़ा ब्राउन करके। और उसके बाद में इसको हम थोड़ा एकदम मतलब ब्राउन कर लेते हैं। तो क्या होता है ना कि इसमें जो कच्चा बहुत टाइम लगता है ऑयल, मतलब इसमें जैसे हम लोग सब्जी को पकाते हैं तो प्याज को एकदम बिल्कुल ब्राउन करना है, पिसा हुआ प्याज को, तो वो नहीं करना पड़ता है इसमें, जो बहुत जल्दी जल्दी बन जाता है। थोड़ा सा डालेंगे तेल और उसमें डालेंगे प्याज, और थोड़ा जब प्याज लाल एकदम ब्राउन हो जाता है उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे टमाटर। जो टमाटर हमने एक रखा है उसको डालेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ जो है ज़्यादा लोग नहीं हैं, दो ही लोग का है सब्जी, उस हिसाब से हमने एक टमाटर लिया है। आप अपने मतलब फैमिली के हिसाब से या जो होते हैं सदस्य के हिसाब से आप ले सकते हैं। सो अभी इसको हम ढक देंगे पाँच मिनट के लिए, तब तक थोड़ा सा दूध पी लेते हैं गुनगुना करके। और ये आद्या जो है शाम के समय जब इन लोगों को बहुत मस्ती आती है ना, शाम को बहुत परेशान भी बहुत करते हैं। सोने सो के जब उठते हैं तो इन लोगों को एकदम चिल्ला चिल्ला के मेरे पागल कर देते हैं। और ये थोड़ा थोड़ा प्याज हो रहा है, तेज़ आंच पे कर लेंगे। और अब हमने इसमें टमाटर भी डाल दिया, क्योंकि किचन बहुत छोटा है तो कैमरा जो मोबाइल को मतलब सेट करने में बहुत डिफ़िकल्ट होता है मेरे लिए, क्योंकि कहीं ऐसा नहीं ट्राइपॉड आगे अगर हम रख देते हैं तो गैस नहीं दिखता, और इधर साइड में रखते हैं तो बच्चे दौड़ दौड़ के आते हैं तो डर लगता है कहीं तोड़ फोड़ ना कर दे। और एक बार तो ये लोग मेरा मोबाइल गिला मतलब ज़मीन पे गिरा भी दिए हैं। और ये हमने जो मिक्सी में पीस लिया, थोड़ा गर्म था क्योंकि हमको थोड़ा बहुत देर हो रहा था। रात के जो है मेरा बिग बॉस आने का समय होता है, इसकी वजह से हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी काम ख़त्म करते फटाफट से एक घंटे के अंदर हमको काम फिनिश करना है पूरा किचन का। और फटाफट से थोड़ा तेल डाल लेंगे और पनीर कट करके रख लेंगे अलग से, क्योंकि बीच बीच में बच्चों को भी देखना रहता है, किसी को पॉटी आई है, किसी को कुछ खाना है, किसी को सुसु आई है, मतलब छोटे बच्चे हैं ना तो इतना तो टाइम देना ही पड़ता है उनको। और अभी जो है आद्या को आ गई है पॉटी, जाएंगे हम।
करके आ चुके हैं और मतलब ये कपड़ा इनको मोजा वगैरह पहने तो मतलब निकाल दे, निकालना पड़ता है ना पूरा डबल डबल सब पहनाते हैं, ठंडक है थोड़ा सा तो डर लगता है। और ये पनीर खा रही हैं मस्ती से, बट मतलब पनीर बहुत ठंडा था तो डर लग रहा था कहीं सर्दी खांसी ना आने लगे, इसलिए ज़्यादा नहीं दिए हैं। नीचे बैठने में उनको बहुत कंफर्टेबल था, ऊपर बैठने में डर लग रहा था। हमने सोचा नीचे थोड़ा जो प्लेटफार्म होता है ना वो उसमें पानी की वजह से बहुत ठंडा रहता है तो बच्चों को लगता है कि कहीं ठंडा ना लग जाए। और अब हम इसमें मसाले रेडी कर लेंगे। मसाले में हम जो हम डाले हैं केवल एवरेस्ट मसाला है, एवरेस्ट का मेज़ मीट मसाला और धनिया पाउडर और रेड चिली पाउडर और बाकी कसूरी मेथी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, और मटर और पनीर। बस simple tarike se, जैसा कि हमने बताया कि simple tarike se बना रहे हैं, कोई इसमें ताम झाम नहीं कर रहे हैं। और आज हम मलाई भी नहीं डालेंगे क्योंकि मलाई फ्रेश है नहीं, और जो दूध हमने अभी गर्म कर दिया तो मलाई उसकी जो है फूट चुकी है इसलिए। और अब जो है मेरा काम आधा से ज़्यादा निकल चुका है और चावल भी हम निकाल लिए हैं, उसको धुल के चढ़ा लेंगे। बर्तन भी थोड़ा सा था तो हमने धुल दिया है। तो कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा डालेंगे, जिससे इनको जो है अथर्व के पापा को कलर बहुत पसंद नहीं है, तो हमको थोड़ा अच्छा लगता है कलर देखने में, लेकिन इनको नहीं पसंद है। थोड़ा आटा लगा लेंगे और उसके बाद में रोटी तो जब वो आते हैं तभी बनाएंगे। बाकी अथर्व को भूख लगी तो हम अथर्व को खाना खिला देंगे, क्योंकि उनको लेट हो जाता है आते आते, तो फिर बच्चे बच्चों को भी सोना रहता है ना, इसलिए। <laughs> हम कैमरे को पॉज कर रहे थे क्योंकि आटा मतलब सानते समय लगता है ना, इसकी वजह से लगता है कि बहुत ज़्यादा लंबी ब्लॉग ना हो जाए, इसलिए थोड़ा पॉज कर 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 बनाते हैं, नहीं तो आप लोग बोर हो जाएंगे देखने में, सोचेंगे कि कितना लंबा ब्लॉग है। और अब डालेंगे नमक थोड़ा थोड़ा, और मतलब पूरी सब्ज़ी मेरी रेडी हो चुकी है। बस इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, उसके बाद में पूरी सब्ज़ी ढक देंगे। पंद्रह मिनट के बाद गैस को बंद कर देंगे। चावल धुल लेंगे। सो फ्रेंड, आप सभी को <laughs> एक चीज़ बताना चाहते हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं <laughs> वो पानी की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। भगवान की दया से बहुत तेज़ी से मेरा चैनल जो है मतलब आगे जा रहा है, बट मेरा जो है ब्लॉग नहीं आ पा रहा था। सो अब हम रेगुलर ब्लॉग लाएंगे। सो मेरे ब्लॉग का जो है मेरे सब्सक्राइबर तो वो फोर के हो गए हैं, बट मेरे मतलब वॉच टाइम नहीं कंप्लीट हुआ है, क्योंकि <laughs> मेरे ब्लॉग ज़्यादा अभी हमने डाला ही नहीं है। सो प्लीज़ आप लोग जितने लोग मेरे चैनल पे अभी नए आ रहे हों सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आपको अच्छे अच्छे ब्लॉग देखने को मिलेंगे। अभी थोड़ी सर्दियाँ चल रही हैं सो घर में बैठने की वजह से वहीं बाहर नहीं निकल पा रहे। तो थोड़ा ठंडक कम होगा तो बाहर भी निकलेंगे और बाहर की भी पूरा प्रयागराज को आपको दिखाएँगे थोड़ा थोड़ा करके। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग आगे आएगा। सो प्लीज़ ब्लॉग में नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा एंड शेयर ज़रूर करिएगा और ब्लॉग पसंद आया हो तो एक लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि हमें पता चले कि आप कितने लोग मेरे ब्लॉग के सब्सक्राइबर हैं। मुझे तो लगता है कि आल टोटल मतलब चार हज़ार सब्सक्राइबर हैं तो ज़्यादातर तो वही है ब्लॉग सब शॉर्ट के ही सब्सक्राइबर हैं। सो ब्लॉग के सब्सक्राइबर तब पता चलता है जब मुझे मेरे ब्लॉग पे कमेंट आता है। सो कमेंट ज़रूर किया करिए, थोड़ा सा ही किया करिए पर ज़रूर किया करिए। सो अभी थोड़ा सा नीचे की साफ़ सफ़ाई करने लगे थे क्योंकि थोड़ा टाइम बच गया था तो कभी-कभी होता ना हटाओ टालते रहते टालते रहते टालते रहते हैं। <laughs> और अभी हम खा रहे थे, थोड़ा सा एक गाजर रखा था और ये गले में पहने हैं वैष्णो देवी का है प्रसाद का जो उनका लॉकेट, और काफ़ी दिनों से रखा था, खा नहीं पा रहे थे तो आज हमने सोचा कि आज ख़त्म कर देते, वरना बहुत ज़्यादा सूख गया था ना तो उसमें या तो मिठास भी नहीं रहता, टेस्ट भी नहीं रहता। और अब आ गए हैं रूम में, बज गए हैं नौ और टीवी ऑन करेंगे, लगाएंगे अपना बिग बॉस। टीवी पे आ रहे हैं बाबा बागेश डोगेश्वर बा, बा, बागेश्वर शायद नाम है उनका, बहुत बड़े चमत्कारिक बाबा हैं। और देखिए रूम फैला हुआ है क्योंकि शाम को बच्चों को सुलाने के बाद जब उठते हैं ना तो फटाफट किचन में जाके लग जाते हैं, रूम को उतना सही से नहीं कर पाते हैं। और ये मूंगफली हमको लग गई थी भूख, तो हमने सोचा थोड़ी सी मूंगफली खा लेते हैं तो थोड़ा भूख कंट्रोल में आ जाएगा। और बच्चे मतलब अथर्व को नहीं पसंद है, बहुत कम, मतलब एक दो दाना खा लेगा पर ज़्यादा नहीं खाता है। और आद्या को पसंद है तो मेरे साथ बैठ के कंप्लीट कर रही थी और बीच बीच में हम टीवी देख रहे थे। तो ये देखिए मारपीट चल रही है और ये बता रही हैं मूंगफली खा रहे हैं और ये बहुत पसंद है इनको। और अब अथर्व के लिए हम थोड़ा सा खाना बना लेंगे, उनको लग गया भूख, उनके लिए रोटी सेक रहे हैं। और अब देखिए आप मेरे पनीर की सब्ज़ी की कलर देखिए कितना प्यारा कलर आया है matar paneer ki. और ये देखिए चावल सब्जी देख सकते हैं, बहुत ही simple tarike se बनाते पर बहुत टेस्टी बनी थी। और थोड़ा सा चावल इन बच्चों के लिए, अथर्व और आद्या दोनों खाएंगे एक साथ में।
सो अब बताएँगे कैसा बना है। सो शायद लग रहा है इनको अच्छा लग रहा है, तो बता रहे हैं। और इनको देखिए कैप उतर गया है आद्या का, तो इनका बाल देखिए कैसे हो गया है। बच्चों का जो है ना ठंडक में बाल बहुत ख़राब हो जाता है कैप लगाने की वजह से। हालांकि हम लोग भी अगर लगा लें तो बाल एकदम टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, लेकिन सर्दी की वजह से लगाना ही पड़ता है। बच्चे जो हैं ना बहुत लड़ाई मारपीट कर रहे हैं क्योंकि वीडियो एडिट करते समय बहुत चिल्लाहट मचा रहे हैं, हम जा नहीं सकते। और सो ब्लॉग आपको कैसे लगा ज़रूर बताइएगा। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। जय माता दी।